Hello friends, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं जो हम छाछ होती है ना, जैसे कि मलाई हम निकाल कर रखते हैं, उसे फिर घी निकाल लेने के बाद वो छाछ को हम लोग गर्मियों में तो पी जाते थे, लेकिन सर्दी में उसे कौन पिएगा, इसलिए आज हम बनाते हैं छाछ से पनीर। देखिए, इसे बनाना बिल्कुल आसान है। देखिए, हमने लिया है छाछ, देखिए, जिसमें से हम मलाई मक्खन जो है निकाल लेते हैं और ये ऐसे ही बच जाता है। जैसे कि पहले तो इसका हम गर्मी के टाइम में इसे हम रायता वायता कुछ भी बनाकर, कढ़ी उढ़ी बनाकर खा लेते थे, लेकिन सर्दियों में इसे कोई खाता नहीं है। इसे यूज करने का हम बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाले हैं आज आपको। देखिए, हमने इसे गैस पर रख दिया है। इसको पहले हम गरम करेंगे। देखिए, दो तीन मिनट बाद ये बिल्कुल गरम हो रहा है। देखिए, गरम होने के बाद भी ये ऐसे ही है, बिल्कुल दूध जैसे दिख रहा है, क्योंकि हमें ये मलाई का जो है छाछ है। अब हम इसमें ये फटा नहीं है, इसे फाड़ने के लिए हमें पनीर बनाने के लिए या तो आप पनीर का पानी का यूज करें या तो आप नींबू ले लें। आधा हमने नींबू लिया है, इसमें इसी तरह से गैस पर ही इसमें निचोड़ देंगे नींबू को। देखिए, नींबू को निचोड़ देने के बाद ये हमारा जो छाछ है ये हल्का हल्का फटने लगेगा। अब हम इसे एक कपड़े में छान लेंगे। देखिए, छानने के बाद हमने इसका पानी जो है अलग हो गया है और इसका पनीर अलग हो गया है। इसको हम एक थाली में रखेंगे और इसे किसी किसी भी चीज़ से दबाकर छोड़ देंगे। अब हम लगाएंगे इसका तड़का। देखिए, तड़का लगाने के लिए हमने लिया है तेल, कढ़ाई में डाल दिया है। हमने आपको छानते वक्त नहीं दिखा पाई क्योंकि हमने बेसिन के पास उसको छाना, इसलिए वहाँ पर हम कैमरा नहीं लगा रख पाए, इसलिए हमने छान कर आपको दिखाया है। तड़के में हमने डाला है कुछ खड़े मसाले और जीरा, एक लाल मिर्च। तड़का भून जाने के बाद अब हम डालेंगे इसमें प्याज। ये हम ग्रेवी पहले तैयार करेंगे। प्याज को भी हम भून लेंगे एक दो मिनट। देखिए, प्याज भी हमारा भून चुका है। अब हम लेंगे हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, इसको हम दरदरा सा कूट लेंगे। आप इसे क्रश कर लीजिए या तो इसे ऐसे ही कूट लीजिए, थोड़ा दरदरा ही। देखिए, हमारा ये कूट चुका है। अब हम तड़के के साथ ही इसे भी भून लेंगे, क्योंकि ये भी अदरक, लहसुन, हरी मिर्च ये भी भून जाए थोड़ा।
और इसमें हम आप चाहें तो और भी जो चीज़ें आपको पसंद हो वो चीज़ें डाल सकती हैं, लेकिन तो हमने लिया है इसके साथ एक कटा हुआ आलू। जैसे आप आलू और dahi ki sabji बनाते हैं, सेम उसी तरह से ये भी बनेगा। पहले हम आलू को फिर तड़का के साथ भून लेंगे और इसे आप चाहें तो उस पनीर को आप मसाले के साथ भी भून सकते हैं। जैसे हम आलू दही या बेसन दही जो भी सब्जियां बनाते हैं। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि एक चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप जो भी मसाला डालना चाहें अपने मनपसंद से डाल सकते हैं। देखिए, अब थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को हम पकाएंगे और पानी हमने गरम डाला है। आप भी मसाले के साथ पानी गरम ही डालें, क्योंकि ठंडा पानी डालने से हमारी कुकिंग प्रोसेस रुक जाती है और इसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है। इसलिए हमें मसाले के साथ या ग्रेवी के लिए गर्म पानी का ही यूज करना चाहिए। अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक और मसाला को भूनेंगे थोड़ी देर तक। देखिए, मसाला हमारा भून चुका है। आप इसी टाइम पे उस पनीर को डाल सकते हैं, डाल के अच्छे से भून सकती हैं। या तो आप सब्जी को ग्रेवी पूरा पक जाने के बाद भी डाल सकते हैं। इस तरीके से जैसे मसाले के साथ हम दही को भूनते हैं, उसी तरह उस पनीर को भी डालकर आप भून सकते हैं। लेकिन हमने बाद में डाला है, आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार डालें। देखिए, हमारी पनीर जो है बिल्कुल जम चुकी है। अब हमने इसको एक प्लेट में लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे हल्का सा फ्राई भी कर सकते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाल के पूरा सल्लो फ्राई। आप इसे डीप फ्राई करने की कोशिश ना करें, नहीं तो पूरा तेल में फैल जाएगा। अब इसमें हम सब्जी की पूरी ग्रेवी पक जाने के बाद इसके बाद हम डालेंगे पनीर। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
देखिए हमारा धनिया पत्ता डाल के हमने सजा दिया है। और इसका एक चीज़ का ध्यान रखें, आप गैस का फ्लेम बंद करके डालें, नहीं तो ये बिल्कुल गल जाएगा इसमें।